राजस्थान के शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के आदिवासी नेता Rajkumar Roat पर दिए एक विवादित बयान ने पूरे प्रदेश में सियासी तूफान खड़ा कर दिया है। अब आदिवासी नेता और डूंगरपुर बांसवाड़ा सांसद Rajkumar Roat ने कहा है कि बीजेपी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। कांग्रेस ने भी दिलावर के इस बयान को शर्मनाक बताया है। हालांकि मदन दिलावर अब इस बयान पर सफाई देते नजर आ रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं उस बयान की जिसने बवाल खड़ा कर दिया है।
वो है कि नहीं है वो तो उनके पूर्वजों से पूछ लेंगे। हमारे यहाँ एक वंशावली लिखने वाले लोग उनसे ही पूछ लेंगे तो क्या है, और हिंदू नहीं है वो तो फिर उनके वो डीएनए की जांच करा लेंगे कि बाप की औलाद है कि नहीं वो।
दरअसल किसी पत्रकार ने मदन दिलावर से पूछा कि आदिवासी नेता और बांसवाड़ा सांसद Rajkumar Roat खुद को आदिवासी मानते हैं लेकिन हिंदू नहीं मानते हैं। इसके जवाब में शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने गैर जिम्मेदाराना तरीके से एक बयान देकर खुद को मुसीबत में डाल लिया। दिलावर ने कहा कि वे हिंदू हैं कि नहीं ये उनके पूर्वजों से पूछेंगे। चलिए यहाँ तक भी ठीक था। इसके आगे वे बोले हमारे यहाँ वंशावली लिखने वालों से पूछेंगे, ये भी ठीक था। लेकिन इसके आगे कुछ विवादित वो बोल गए। उन्होंने कहा कि वह कौन है, यदि वह हिंदू नहीं है तो उनका डीएनए टेस्ट करा लेंगे। इसके आगे भी वे नहीं रुके। उन्होंने कहा कि वे अपने बाप की औलाद हैं कि नहीं, ये डीएनए टेस्ट में पता चल जाएगा। बस इस बयान के बाद प्रदेश के आदिवासी युवा भड़क उठे और सड़कों पर उतर आए और प्रदेश भर में शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के खिलाफ प्रदर्शन करने में जुट गए। उधर बांसवाड़ा सांसद Rajkumar Roat ने भी मदन दिलावर के बयान पर पलटवार किया है। Rajkumar Roat ने कहा कि शिक्षा मंत्री के तौर पर प्रदेश को वे कुछ भी नहीं दे पाए। धर्म की राजनीति पर सबसे ज्यादा उनका फोकस है। अपने मानसिकता का डीएनए टेस्ट करने की उनको जरूरत है। अपने छह माह के कार्यकाल में आदिवासी समाज के लिए शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने कुछ भी नहीं दिया है और अब पूरे आदिवासी समाज को गाली दे रहे हैं, उनका अपमान कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में आपको आदिवासी समाज जवाब जरूर देगा। तो बता दें कि Rajkumar Roat शुरू से जल जंगल जमीन की बात करते हैं, युवा नेता हैं। वे मानते हैं कि आदिवासी की जो पूजा पद्धति है हिंदू, जैन और ईसाई धर्मों से बिल्कुल अलग है। वे बताते हैं कि आदिवासी प्रकृति पूजक है। उधर Rajkumar Roat ने अब आदिवासी समाज के युवाओं से अपील की है कि शिक्षा मंत्री के अमर्यादित बयान के जवाब में अमर्यादित भाषा का प्रयोग नहीं करें। चलिए जानते हैं कि आखिर कौन है Rajkumar Roat. Rajkumar Roat का जन्म 26 मई उन्नीस सौ बानवे को डूंगरपुर जिले के खरवर खुनिया गांव में हुआ था, जो जिला मुख्यालय से 25 किलोमीटर दूर है। राजकुमार के सर से पिता का साया बचपन में ही उठ गया था। बचपन में ही Rajkumar Roat ने स्थानीय लोगों में जागरूकता लाना शुरू कर दिया था और अपने अधिकारों के लिए बोलना सिखाया।
Rajkumar Roat ने बीए बीएड की शिक्षा डूंगरपुर कॉलेज से पूरी की। वे डूंगरपुर कॉलेज में एनएसयूआई के छात्र संगठन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं और छात्र राजनीति से वे आगे बढ़कर राजकुमार हैं जो आदिवासी समाज के युवाओं के लिए प्रेरणादायक रहे, उनके नेता बने, चौरासी विधानसभा से दो बार के विधायक चुने गए और वर्तमान में भारत आदिवासी पार्टी से लोकसभा सांसद हैं। इन चुनावों में वे काफ़ी चर्चाओं में रहे। पहले तो ऊँटों के लवाजमे के साथ नामांकन भरने की जो प्रक्रिया थी उसकी वजह से वे चर्चाओं में आए। फिर बांसवाड़ा डूंगरपुर लोकसभा चुनाव दो लाख सैंतालीस हजार चौवन वोटों से जीता और उन्होंने बीजेपी के उम्मीदवार महेंद्रजीत सिंह मालवीय को शिकस्त दी। मालवीय 40 साल से इलाके के दिग्गज कांग्रेस नेताओं में जाने जाते थे। वे इस बार ही बीजेपी में शामिल हुए थे और उन्हें बुरी हार का सामना करना पड़ा। खैर, अब Madan Dilawar ने आदिवासी हिंदू बयान विवाद में सफाई दी है। बताया जा रहा है कि उदयपुर में शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा है कि हर वर्ग सम्माननीय है और विशेषकर आदिवासी समुदाय, क्योंकि वे पेड़ों की रक्षा कर प्रदेश और देश की रक्षा करते हैं, उनके चलते ही हम जिंदा हैं। Madan Dilawar ने साथ ही कहा कि उनके डीएनए वाले बयान को आदिवासी से जोड़ दिया गया था, जबकि उन्होंने ऐसा नहीं कहा था। तो कहीं ना कहीं आने वाले विधानसभा उपचुनाव से ठीक पहले दिलावर का इस तरह का बयान उनके लिए परेशानी खड़ी करते नजर आया। पार्टी का भी दबाव होगा, संघ का भी दबाव होगा निश्चित तौर पर, क्योंकि पहले ही इंडिया गठबंधन के आरक्षण खत्म करने के बयान के बाद बीजेपी को राजस्थान में काफी नुकसान उठाना पड़ा। मिशन 25 लेकर चली थी, उसके बावजूद हैट्रिक नहीं लगा पाई। ये तो हैट्रिक तो दूर है, 11 सीटों का एक साथ नुकसान झेलना पड़ा। ऐसे में Madan Dilawar ने इस पर, इस बयान पर सफाई दे दी है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।